बंगला साहिब हाल ही में रकाबगंज गुरुद्वारा जो है मोदी जी गए थे तो उस पर लिखते हुए रवीश ने लिखा है कि आ, सच्ची भावना से लग रहा है गए हैं और प्रचार की नीयत नहीं रही होगी। जब वामपंथी हरामखोर टाइप के लोग जो होते हैं जब इस तरह के शब्दों का प्रयोग करने लगे, इसका मतलब आप समझिए कि वो कुछ सकारात्मक लिख रहा है लेकिन उसका भेद पूरा का पूरा उसका अर्थ जो होता है पूर्णतः नकारात्मक होता है। ये होता है कि आपको शुरू से प्रॉपअप करता है कि नहीं देखो मेरे मन में तो कोई पाप नहीं, हम तो मान के चल रहे थे कि मोदी तो जो है अपने मन से गए होंगे, उनको याद आई होगी, वो चले गए होंगे, भाव से प्रेरित होकर गए होंगे। लेकिन ये लोग जो है ना, ये गोदी मीडिया और ये ये लोग इतना ज़्यादा मतलब करने लगे हैं नौटंकी, ये इन्होंने इतना लिख दिया कि बिना किसी सिक्योरिटी के चले गए, किसी को हटाया नहीं गया, तब मुझे जो है नीयत पे संदेह होना, तब मुझे लगता है कि ये जो है इमेज बिल्डिंग की कोशिश हो रही है। किसके लिए इमेज बिल्ड किया जा रहा है रवीश? तुम इसे सिखों से जोड़कर देख रहे हो। सिख तो है नहीं बॉर्डर पे, वो तो तथाकथित किसान है, उसमें तो मजहब है नहीं, धर्म तो है नहीं। यही तुमने खुद बोला है एक जगह पे कि प्रधानमंत्री जो है आईआरसीटी के तहत जिन लोगों को भेजा गया है मेल, उसमें मतलब धर्म के आधार पे जो विभाजित करने की बात की गई, ये तुमने खुद लिखा है। तो फिर प्रधानमंत्री का गुरुद्वारे में जाने से सिख अगर प्रभावित होंगे तो पूरा पंजाब वहाँ पे क्यों नहीं है बॉर्डर पे? अगर सिख को अपील करने गया, सिख को अपील तब करता ना जब प्रधानमंत्री को लगता कि नहीं पूरा पंजाब का सिख समुदाय ही जो है उमड़ पड़ा है, यहाँ कुछ हजार किसान हैं सो कॉल्ड, तो प्रधानमंत्री वो तो जाएगा किसानों से मिलने जाएगा और किसानों के लिए तो काफ़ी कुछ कर रहा है, उसके आगे में तुमने बोला है, उससे भी तुम्हारी किलसी हुई है, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो आगे लिखते लिखते दे दिया कि बंदगी और नौटंकी में अंतर होता है। ये कुछ वैसा ही है जैसा रवीश ने, रवीश जैसे दुरात्मा लोग इस तरह के शब्द का प्रयोग करते हैं, जिनके मन में चोर होता है ना, वो इस तरह की बातें करते हैं। याद होगा कि सुषमा स्वराज की डेथ हुई थी, तब रवीश का प्राइम टाइम आप उठा के देख लीजिए, इतना घटिया और मतलब नीच टाइप की बातें उसमें कि किस तरह से कोई मृतका है, उसका परिवार जो है वो शौक से उबर नहीं पाया है, सदमे में है, पीड़ित है, दुखी है, और तब इस तरह से घटिया तरीके से शब्द दिए जाते हैं कि भाजपा ने उन्हें कभी अगली पंक्ति में बैठने नहीं दिया, वो यहाँ से जाती थी, आप देख पाएँगे, इस वीडियो में देखिए वो कैसे जा रहे हैं, तो किसी ने ध्यान नहीं दिया, तमाम तरह की बातें की। तो जो आदमी किसी की मौत पे जो है अपना प्रोपेगेंडा ठेलने से शर्माता नहीं हो, वो किसी व्यक्ति की भावनाओं को लेकर क्यों नहीं प्रोपेगेंडा ठेलेगा? उसमें भी जब सेंटर में मोदी हो, जो कि उसके हर एक मतलब प्राइम टाइम शो का या घूम फिर के हर पोस्ट का मुद्दा होता है, रवीश छींकता और खांसता भी है, तब भी मोदी का मतलब नाम उसके मुंह से निकलता है, तो वो भला मोदी पे क्यों नहीं अटैक करेगा? तो वो तो करेगा ही। ये तो जाहिर सी बात है कि उसकी हर बात में नकारात्मकता ले आओ कि नहीं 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 ये तो ऐसे थोड़े जाएगा। तो वही है कि कहा जाता है ना, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखें तिन तैसी। Beauty lies in the eyes of beholder, अंग्रेजी में भी एक कहावत है कि सुंदरता देखने वालों की आंखों में होती है, आप किस दृष्टिकोण से देखते हैं। तो रवीश वही है कि इसकी भावना इतनी घटिया है, इतनी नीच है कि वो इस बात को स्वीकार ही नहीं कर पा रहा है कि प्रधानमंत्री किसी गुरुद्वारे में मत्था टेकने गए होंगे, और गए भी तो क्या बवाल हो गया भाई। तुम ही लोग तो बोलते हो ना कि भाई प्रधानमंत्री जो है मस्जिद में नहीं जाते हैं और योगी जो है टोपी नहीं पहनता है, ये वो अगर करते तो बड़ा संदेश जाता। तो अभी अगर संदेश ही देने जा रहा है तो क्या समस्या है? अब बम थोड़े फोड़ने गया है, कुछ लोग जाते हैं धार्मिक स्थलों पे बम भी फोड़ते हैं, हैं ऐसे लोग। बम तो फोड़ने नहीं गया, वहां गया किसी को समस्या भी नहीं हुई, गए घूम के आ गए। ऐसा नहीं था कि नहीं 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 अब प्रधानमंत्री आ गए सब हटो, ऐसा तो कुछ नहीं था। फिर क्यों समस्या, वो नौटंकी क्यों लग रही है रवीश तुमको? तब बोलते बोलते बोल देता है एक सच्चा संदेश तब जाता अगर वो सिंघु बॉर्डर पे चले। क्यों? इतने दिन से चाहे मन की बात हो, नरेंद्र सिंह तोमर हैं, कृषि मंत्री हैं, मंत्रालय जिसके हाथ में वो बात कर ही रहा तो प्रधानमंत्री क्यों जाएगा? ये साला क्या ब्लैकमेलिंग होगी डेमोक्रेसी में? और वो ये कन्विंस हो जाते हैं कि हम सड़क पर बैठे चंद लोग 27 करोड़ जनता द्वारा चुनी गई संसद को, मतलब अगर सिर्फ भाजपा वाला ले लिया जाए, उन सांसदों के द्वारा लाया गया बिल जो कि इनके मैनिफेस्टो में था, कांग्रेस के भी मैनिफेस्टो में था, खास बात यह है, उसके कानून बनने को लेकर इसको ये सबवर्ट कर देंगे कि नहीं हम वो कानून नहीं चले। क्यों भाई?
और उसे पीएम जाए उससे मिलने, क्यों जाएगा पीएम मिलने के लिए? वो तो बहुत बड़ी बात है कि अमित शाह इसको हैंडल कर रहे हैं। और क्या एरोगेंस है इनकी? सुप्रीम कोर्ट में जो जिरह हुई है उसके आप पढ़िए जाके ट्रांस ट्रांसक्रिप्ट, वहाँ पे अड़े हुए हैं ये लोग कि नहीं तीनों बिल वापस लो। क्यों ले वापस? तुम्हारी बात क्यों मान ली जाए? क्योंकि तुम आंदोलन कर रहे हो। फिर तो यही होगा ना कि हमको कुछ समझ में नहीं आएगा तो हम आंदोलन पे बैठ जाएँगे। फिर हो जाए सारे हिंदू भी जो है काशी मथुरा के लिए आंदोलन पे बैठ जाएँ। मैं तो कॉन्फिडेंटली कह रहा हूँ कि उससे ज़्यादा संख्या में लोग बैठ सकते हैं और राशन भी ज़्यादा दिन का लेके बैठेंगे, बैठ जाएँ, यही होता रहे। फिर फिर डेमोक्रेसी का मतलब क्या है? पंचायती चुनाव से लेके आम चुनाव तक एक सिस्टम है, एक तंत्र काम करता है, उसके हिसाब से स्ट्रक्चर है, समाज चल रहा है, देश चल रहा है। उसमें अब तुम लोग चाहते हो कि नहीं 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 नहीं, आप सांसद हैं ठीक है, आपने कानून बनाया ठीक है, लेकिन हमें वो पसंद नहीं आया, तीनों कानून आप वापस ले लीजिए। कल को फिर डकैत सब आएगा, बोलेगा कि नहीं नहीं चोरी के खिलाफ कानून आपको बनाना नहीं चाहिए। तब Ravish जैसे लोग आएँगे, जैसे अभी डिफेंड कर रहे हैं ना इन लोगों के इरेशनल डिमांड्स को, बोलेंगे नहीं चोर आखिर आदमी क्यों बनता है, सोचने की आवश्यकता है। और किसी अमीर के घर से थोड़ा पैसा चुरा ही लिया तो क्या सजा, मतलब कानून उसे सजा दे देगा, वो जेल में रहेगा, उसके मानवाधिकारों का क्या? हम लगातार इसी तरह की दलीलों की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। जिस तरह की बयानबाजी, जिस तरह की दलीलें दी जा रही इस आंदोलन को लेके या फिर शाहीन बाग को लेके दी जा रही थी, उसका अगला यही होगा कि कल को कुछ टेररिस्ट और उसके घर वाले धरना पे बैठ जाएँगे पाँच हज़ार आदमी जुटा के कि नहीं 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 यूएपीए तो वापस लो, ये तो एकदम ब्लैक कानून है, ये ये गलत है, गुंडा एक्ट वापस लो, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट वापस लो, क्यों भाई इसमें तो आप लोग जो है स्टूडेंट्स को फंसा रहे हैं। मतलब स्टूडेंट साला बम बना रहा है हॉस्टल में बैठ के, स्टूडेंट बोल रहा है कि आप पैसे की चिंता मत करो ताहिर भाई, हम पैसे देंगे, पैसे का इंतजाम हो जाएगा। तिरपन लोग की लाशें गिर जाती हैं। ये स्टूडेंट है, ये स्टूडेंट नहीं है, किसी भी तरह से नहीं है। और इनको डिफेंड करेंगे। अब डिफेंड तो किया ही ना भाई, चार्जशीट आती रहे और ये लोग डिफेंड करते रहे, बावजूद इसके कि उन सारी चार्जशीटों में इनकी हैंडराइटिंग में लिखा हुआ है कि खालिद सैफी क्या कर रहा था, उमर खालिद क्या कर रहा था, सफूरा जरगर क्या कर रही थी, इमरान क्या कर रहा था, मसूद क्या कर रहा था। ऐसे लोगों को भी Ravish जो है आगे स्टूडेंट कह के डिफेंड करेगा, डकैतों को डिफेंड करेगा, आतंकवादियों को डिफेंड करेगा। क्यों भाई? क्योंकि मोदी से इन्हें समस्या है।